हार्दिक अभिनंदन व्यूअर्स आपके अपने चैनल Stock Spark Traders में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं electronics mart India limited IPO के ALLOTMENT के बारे में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे चेक करें कि आपको आईपीओ का ALLOTMENT हुआ है या नहीं, अगर नहीं मिला है तो कब तक आपको रिफ़ंड मिलेगा और जानेंगे क्या चल रहा है आज का ग्रे मार्केट प्रीमियम। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और ऐसी और इन्फॉर्मेशनल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आईपीओ डिटेल्स देखें तो इसका प्राइस बैंड फिफ्टी सिक्स रुपीज़ से फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर शेयर है। तो इन्वेस्टर्स को फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर शेयर के हिसाब से आईपीओ के शेयर्स अलॉट होंगे और लॉट साइज़ टू फिफ्टी फोर शेयर्स का है। आज इस आईपीओ की ALLOTMENT डेट है और जिनको ये आईपीओ अलॉट नहीं होता उनके लिए रिफ़ंड डेट जो है वो थर्टीन अक्टूबर यानी कि कल है। लेकिन रिफ़ंड्स आने में कई बार दो से चार दिन लग सकते हैं, तो बिल्कुल भी पैनिक ना करें क्योंकि इसमें किसी तरह का रिस्क नहीं होता। आपकी अमाउंट आपको रिफ़ंड ज़रूर मिलेगी। चलिए अब जान लेते हैं कि ALLOTMENT स्टेटस चेक कैसे करना है। तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में BSE की वेबसाइट का लिंक गिवन है, आप जस्ट उस पर क्लिक करें और आपके सामने ये पेज ओपन होगा। देन आप चेक स्टेटस की ऑप्शन पर क्लिक करें और उसके बाद आप इस पेज पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर सबसे पहले इक्विटी को सिलेक्ट करें, देन यहाँ पर electronics mart India IPO का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, उसे सिलेक्ट करें। नीचे एप्लीकेशन नंबर और अपना पैन नंबर फिल करने के बाद सबमिट कर दें। और जिनको अपना एप्लीकेशन नंबर नहीं पता वो आईपीओ अप्लाई करने के बाद जो कंफर्मेशन ईमेल आती है उसे चेक करें, उसमें एप्लीकेशन नंबर गिवन होगा, वहाँ से आप इसे कॉपी कर सकते हैं। तो इस तरह आप अपना ALLOTMENT स्टेटस चेक कर सकते हैं। लेकिन ये स्टेटस शाम पाँच बजे के बाद अपडेट होना शुरू होता है, तो उसके बाद आप इसे चेक करना स्टार्ट करें। इसे चेक करने का जो दूसरा और इजी तरीका है वो है रजिस्ट्रार की वेबसाइट, जिसका नेम है LINKINTIME, और इस वेबसाइट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। इसे क्लिक करते ही आपके सामने आईपीओ सिलेक्ट करने की ऑप्शन आएगी जिसका आप ALLOTMENT चेक करना चाहते हैं। तो अभी ALLOTMENT अवेलेबल नहीं है, इसलिए हमें EMI IPO नहीं शो हो रहा। लेकिन जैसे ही स्टेटस अपडेट होता है आप इसे सिलेक्ट करके अपना पैन नंबर फिल करने के बाद बहुत ही सिंपल तरीके से इसे चेक कर सकते हैं। तो आपको ये ALLOTMENT मिलता है या नहीं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। लेकिन फ़िलहाल अभी किसी को भी पैसे डेबिट होने का मैसेज आना शुरू नहीं हुआ है।
किसी भी बैंक की तरफ से अभी पैसे कट नहीं किए गए हैं, लेकिन रात तक मैसेज आने शुरू हो जाएंगे जिनको भी ये ALLOTMENT मिला होगा। और जैसे ही पैसे डेबिट होने का प्रोसेस शुरू होगा, हम इस चैनल पर आपको ज़रूर अपडेट कर देंगे। हम आपको बताना चाहेंगे कि आप हमारा फ्री व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें daily free cash equity calls मिलती हैं, जो कि हमारी रिसर्च टीम द्वारा प्रोवाइड की जाती हैं, और इनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। और आज का ग्रे मार्केट प्रीमियम देखें तो वो थर्टी फाइव रुपीज़ चल रहा है, जो कि काफ़ी बढ़िया है। और इस GMP के हिसाब से सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट के लिस्टिंग गेन्स आराम से होते देखने को मिल सकते हैं। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में नए अपडेट्स के साथ।